जम्मू कश्मीर के जाने माने नेता और ब्लॉक अध्यक्ष रामसू फरीद अहमद मलिक ने सत्ता की गुलाम नबी आज़ाद साहब के कार्यों की जमकर तारीफ करी है। साथ ही उन्होंने कहा कि विधायक वकील रसूल वानी की क्रूरता के अलावा उन्होंने कुछ नहीं करा। फरीद अहमद मलिक ने यह भी कहा कि जो लोग कांग्रेस के सरपंच पद पर बैठे हुए उन्होंने क्षेत्रों में फूट डालो और राज करो के अलावा गाँव में कुछ भी नहीं करा है, इसलिए इन लोगों से दूर रहने की ज़रूरत है।
सबसे पहले अस्सलाम वालेकुम, आदाब, नमस्कार। मेरा इशू जो जो है, जो आज की हालात जम्मू कश्मीर के अंदर चल रही है, और मुझे फ़ख्र है कि आज जो जिस पार्टी के साथ मैं हूँ और जिस लीडर के पीछे हम खड़े हैं, उस लीडर को 140 करोड़ आबादी के लोग प्यार करते हैं और हमें फ़ख्र है। उसके कपड़े पे दाग नहीं, उसके ऊपर कुछ दाग नहीं है। कल मैंने सुना कि कहीं कश्मीर के अंदर कि, कि किसी कोई आदमी इतने सौ आदमियों को लेकर चले गया। आज़ाद साहब को वो आदमी पसंद है, मेरे प्यारे लीडर को वो आदमी पसंद है जो आदमी गरीब का प्यार करता हो, गरीब से चलता हो, गरीब का काम करता हो। आज़ाद साहब वो लीडर है। आज़ाद साहब को इख्तिदार से प्यार नहीं है, आज़ाद साहब से आज़ाद साहब को हेलीकॉप्टर से प्यार नहीं है, आज़ाद साहब को गरीब और मजलूम से प्यार है। आज़ाद साहब जम्मू कश्मीर के अंदर आए और हम सबके सामने है, सब कुछ सामने है कि ढाई साल उसको पूरा मौका नहीं मिला, ढाई साल का भी पूरा मौका नहीं मिला। लेकिन मुझे रामबन में कभी ख्वाब में भी नहीं था कि डिस्ट्रिक्ट मिलता, लेकिन आज़ाद साहब जब आए तो डिस्ट्रिक्ट मिला। और एक डिग्री कॉलेज के लिए हम तरसते थे, तो मेरे डिग्री कॉलेज रामबन के अंदर कम से कम पाँच की छः डिग्री कॉलेज मिले हैं आज़ाद साहब के दिए हुए चीज़ें जो है। और ये जम्मू कश्मीर के ख्वाब में भी नहीं होता कभी कि रोशनी एक्ट क्या होता है। पूरे भारत के अंदर की अगर बात करें तो बात ऐसा है कि रोशनी एक्ट लेके आए, सौ रुपए में एक गरीब को ज़मीन का कनाल देने का काम किया गुलाम नबी आज़ाद ने। बाद में अगर मौजूदा आज एलजी मनोज सिन्हा जी जो भारतीय जनता पार्टी के लाए हुए जम्मू कश्मीर के लोगों के ऊपर बिठाए हुए हैं, या देश के अंदर अगर भारतीय जनता पार्टी की सरकार है, तो बात यह है कि उन्होंने छीन लिया जो आज कहते हैं हमें पचास सीटें पार दे दो। लोगों को भी समझ होनी चाहिए, सोच होनी चाहिए, और किसी कोई भी पार्टी है।
फरीद साहब, तनवीर रसी एक लीडर है, सोशल एक्टिविस्ट है डोडा के। उन्होंने एक बात परसों एक लाइव डिबेट में कही कि सूबाई जम्मू के अंदर कोई ऐसा लीडर ही नहीं है जो चीफ मिनिस्ट्री कर सकता है गुलाम नबी आज़ाद के बगैर। क्या जो चौधरी लाल सिंह जम्मू स्टेट की मांग करते हैं अंकुश शर्मा, क्या वो चीफ मिनिस्ट्री के काबिल नहीं है?
इसका जवाब ये है कि अगर मेरा बच्चा दूसरी क्लास की हिम्मत नहीं रखता है तो मैं मैट्रिक या, या हाई सेकेंडरी की मांग नहीं करना चाहे। मिसाल की बात है, स्टेट से पहले मैं अपने भाषा करने वालों को एक शायर बोलूँगा, क्योंकि ये भाषा अपने में बोलूँगा। ए मीना तहसील बनिहाल कॉन्स्टिट्यूंसी सन मुस्कीन लाचार बेबस बेसहार बारन थे तुस्कुशत यमन परेशान हालन मज। ए मीन लाचार बेबस बेसहार बारन थे तुस्कुशत यमन परेशान हालन मज। दो बाय हो दो बाय हो असो केवसम वीरान यन वीकार पन्नी बेईमानी सन जालन मज। यह इसका जवाब मैंने ये दिया। हम सिर्फ ओटू के लिए रहे, हम सिर्फ ओटू के लिए रहे। अगर डिस्ट्रिक्ट की बात करोगे तो आज़ाद साहब ने दिए, डिग्री कॉलेज की बात करोगे तो आज़ाद साहब ने दिए, मैं ये क्या कहते हैं ये रोशनी एक्ट की बात करोगे, किसी भी चीज़ की बात करोगे तो क्या कहते हैं कि ये आज़ाद साहब की देन है। बाद में रहा सवाल, आप ये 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 मुझे अफसोस है, ये शर्म होना चाहिए किसी भी एमएलए को जो कहता है बार बार मुझे फिर जिताओ। अगर बनिहाल में हॉस्पिटल बहुत बड़ा है तो ये आज़ाद साहब का देन है, लेकिन इसके अंदर जो एमएलए साहब का ये क्या कहते हैं ये वज़ीर भी बने थे विकार रसूल वानी साहब, लेकिन ये उसका काम उसके अंदर ये क्या कहते हैं अल्ट्रासाउंड मशीन भी होनी चाहिए थी या किसी भी चीज़ के कोई भी मशीनरी, वो उसका काम बनता था लाने का। अब आज़ाद साहब छोटे छोटे पंचायत के वार्डों में भी नहीं जा सकते थे कि आओ जी मैं तुम्हारा काम करूंगा। ये बड़े वज़ीर आला का काम होता है, बहुत बड़ा काम देना, लेकिन छोटे काम मांग की होती करनी होती है किसको, ये एक एमएलए इसलिए होता है पंचायत से कॉन्स्टिट्यूंसी से चुना हुआ, लेकिन उसको हमारे लोगों की दर्द थी नहीं ना है। आज़ाद को पूरे देश की दर्द है, पूरे देश से मोहब्बत है, लेकिन विकार रसूल वानी साहब को मैं ये कहना चाहता हूँ कि विकार रसूल वानी साहब आप हमारे ही बीच के आदमी हो, हमारे ही भाई हैं, लेकिन आपने मुझे एक चीज़ बताई है कि चमलवास की बात हो, नील की बात हो, पोगल की बात हो, रामसू की बात हो, चक्का की बात हो, जहाँ की बात हो, लेकिन आपने सिर्फ अपनी कुर्सी संभाली और गुंडे बदमाश चार चंद लोगों को भैया क्या कहता पाला और हमारे इलाका का वीरानी कराई। तो इसलिए मैं एक शायर एक बोलना चाहूँगा। मुराद थी यही बरसों से एक ज़माने से, मुराद थी यही बरसों से एक ज़माने से, बहारें आ चुका है जम्मू कश्मीर के मजलूमों लाचारों, जनाब गुलाम नबी आज़ाद साहब तुम्हारे आने से।
चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया। ये थे फरीद साहब जिन्होंने साबका एमएलए और गुलाम नबी आज़ाद की पॉलिटिक्स पे भी नज़र डाली और ख़ास तौर पे जिस प्रकार से इन्होंने कहीं ना कहीं ये भी कहा कि साबका एमएलए बानिहाल विकार रसूल वानी ने हर इलाके के अंदर कुछ अपने लोग ऐसे रखे हैं जिन्होंने इलाकों को लड़ा रहे हैं। कहीं ना कहीं इन्वेस्टिगेशन एजेंसीज से भी एक अपील है कि वो कहीं ना कहीं इस पर कार्रवाई करें। आप देखते रहे V C C twenty four news.
एक मिनट, एक मिनट, एक एक, एक, एक मिनट एक Minute दो बा, दो बातें मैं और करूँगा। दो बातें सर मुझे भूल गया। मैं ये चीज़ बोलना चाहता हूँ कि जिस गरीब के जेब में पैसा न हो वो अल्ट्रासाउंड करने जाएगा कश्मीर जाता है वो यहाँ से। वो क्या ज़मीन बेचकर जाएगा? वो क्या क्या चीज़ बेचकर जाएगा जिसके जेब में पैसा नहीं हो? ये हमारे विकार साहब के एमएलए दावर आता है तो खासकर डिलीवरी किसी भी महकमे के वो तरसते हैं। तो पहले स्टेट तो हम स्टेट में हैं, हमारी स्टेट कोई नहीं छीन सकता है। ये सुप्रीम कोर्ट का फैसला है जो हमारी 370 या 35 ए का है। चीफ मिनिस्टर गुलाम नबी आज़ाद जैसा अगर जम्मू कश्मीर के अंदर आ गया, मैं रिटर्न में लिख के देता हूं आप लोगों को, हर मजलूम का सहारा, डिलीवरी का सहारा, बे, बेरोजगार का सहारा, गरीब का सहारा गुलाम नबी आज़ाद आएगा। वो उसमें हिंदू भी, मुस्लिम भी, सिख भी, ईसाई भी। बाद में आपने चौधरी लाल सिंह जी की बात की या किसी और की बात की, बहुत सारे लोग शेख अब्दुल्ला से लेके फारूक अब्दुल्ला के बेटे उमर अब्दुल्ला तक चीफ मिनिस्टर बने, सबके सामने है। मुफ्ती साहब होम मिनिस्टर ऑफ इंडिया से लेके महबूबा महबूबा जी तक बने। लेकिन आप मुझे बताएं, गांदरबल को डिस्ट्रिक्ट क्यों नहीं दे पाए? शोपियान में क्यों नहीं दिया? बांडीपुरा में क्यों नहीं दिया? कुलगाम में क्यों नहीं दिया?
चलिए एक दूसरा सवाल आप
एक मिनट सर, एक मिनट एक मिनट। किश्तवाड़ को रोते हुए लोगों को देख नहीं पाते थे वो, रामबन को क्यों नहीं दिया? सांबा और रियासी आठ डिस्ट्रिक्ट गुलाम नबी आज़ाद ने दिए। आते आते अगले दिन मैं सुनता था आज आठ डिस्ट्रिक्ट दे दिया जम्मू कश्मीर में, दूसरे दिन सुना आज रोशनी एक्ट दे दिया, तीसरे दिन सुना मैंने आज डिग्री कॉलेज दे दिए, चौथे दिन मैंने सुना ये रोड दिए, पांचवें दिन में बस उसका काम सिर्फ आते आते वो छक्के और चौके उठाने लगे।
आखिर में एक सवाल है, जिस सरजमीन पे हम मौजूद हैं लोग नयाबत के लिए तरस रहे हैं, आपका क्या मानना है, क्या यहाँ पर नयाबत 21वीं सदी के दौर में भी लोग तरस रहे हैं? क्या
मैं चाहता हूँ चमलवास के अंदर की बात, मैं अफसोस करता हूँ, आज की बात छोड़िए, आज से पहले कम से कम 20 साल नयाबत यहाँ कायम होनी चाहिए थी, 20 साल की। और ये मरहूम जनाब अयूब खान साहब की जो इधर चीज़ें जो आई हुई है, ये उसी की देन है। वरना अगर कोई कहेगा कि मैंने वो किया ये किया, लेकिन मौजूदा जो एम एल ए,
आपने आपने अयूब खान साहब का जिक्र किया, लेकिन मौजूदा टाइम में साबका एम एल ए बानिहाल विकार रसूल वानी का कहना है और उनके कुछ साथी जो सरपंच लोग हैं उनका ये मानना है कि खान साहब के दौर में यहाँ पर कोई भी तरक्की नहीं हुई। आप क्या इसमें जवाब दोगे?
मैं अपने भाषा करने वालों को एक शायर बोलूँगा, क्योंकि ये भाषा अपने में बोलूँगा। ए मीना तहसील बनिहाल कॉन्स्टिट्यूंसी सन मुस्कीन लाचार बेबस बेसहार बारन थे तुस्कुशत यमन परेशान हालन मज। ए मीन लाचार बेबस बेसहार बारन थे तुस्कुशत यमन परेशान हालन मज। दो बाय हो दो बाय हो असो केवसम वीरान यन वीकार पन्नी बेईमानी सन जालन मज। यह इसका जवाब मैंने ये दिया, हम सिर्फ वोटों के लिए रहे।